अच्छा, Roman Reigns Universal Champion है, एक साल से Universal Champion है, लेकिन वो असली चैंपियन नहीं है भाई। इसके अराउंड कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें चल रही हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। आज डायनामाइट के शो के एपिसोड में भाई पेपर व्यू लेवल की चीजें हमको देखने को मिली। मैच 30 मिनट तक चलने के बाद डैनियल ब्रायन और Kenny Omega के बीच ड्रॉ हो गया। सारी चीजें इस वीडियो के अंदर डिस्कस होंगी। WWE का एक सीक्रेट रूल भी रिवील हो चुका है, तो भाई हर चीज आपको जानने को मिलेगी इस वीडियो के अंदर। हर बार की तरह आप लोग वीडियो के साथ जो है लास्ट तक बने रहना। तो फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं।
Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
अब भाई आप लोग बहुत ज़्यादा बोल रहे थे कि भाई तू दिल्ली तो आ गया, तेरा बैकग्राउंड चेंज है, होटल रूम में तो है, ब्लॉग्स नहीं आ रहे। तो भाई सेकंड ब्लॉग आ चुका है IPL Challenge का। भाई आपको मुझे कोई पनिशमेंट देने का मौका है क्योंकि भाई कुछ उस ब्लॉग के अंदर मेरे साथ धोखाधड़ी हो गई, तो उस ब्लॉग के जाकर देखना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर इस समय आई बटन के ऊपर भी आ रहा होगा यहाँ पर कहीं, आप लोग जाकर उसे चेकआउट कर सकते हो। कुछ आपको मेरे से करवाने का मौका है तो इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करना, मतलब जाके आप लोग देख सकते हो। खैर हम लोग अपनी अपडेट्स के ऊपर चलते हैं और सबसे पहले बात करते हैं आज हुए डायनामाइट के बारे में, जो कि स्पेशल एडिशन था। आज, आज का शो गाइस 20,000 लोग आए थे शो के शो के अंदर, तो आप लोग आप लोग सोच सकते हो क्या क्राउड के अंदर एनर्जी थी। और जो हमको पहले मैच देखने को मिलता है वो Bryan Danielson versus Kenny Omega के बीच में था और 30 मिनट टाइम लिमिट, टाइम लिमिट का मैच था। और भाई इतना लंबा चला, इतना लंबा चला, इतना एक्शन से भरपूर भाई, जिस तरीके के ड्रैगन सुप्लेक्स लगा रहे थे, वीक ट्रिगर जो लगा रहे थे, डैनियल ब्रायन की जो येस किक्स थी, जो मोमेंटम था, जो क्राउड की एनर्जी थी, क्या भाई इस मैच के अंदर नहीं था। पेपर व्यू लेवल को भी ये क्रॉस कर दिया भाई, मतलब डायनामाइट के शो पर ऐसी चीजें हो जाएंगी, ये तो भाई कमाल ही हो गया। 30 मिनट पूरे हो गए इस मैच के अंदर और मैच का हमको कोई रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। और एंड में ये होता है कि भाई जो मैच है वो ड्रॉ हो जाता है और हमको इस मैच से कोई भी रिजल्ट देखने को नहीं मिला। मतलब आ, कह सकते हैं कि काफ़ी लोगों को थोड़ा सा डिसअपॉइंट करने वाला है कि भाई मैच का कोई रिजल्ट नहीं मिला, लेकिन मेरे ख्याल से भाई मुझे इस मैच को देखने में जो है बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया। और हमको मैच खत्म होने के बाद क्या देखने को मिलता है कि जो यंग बक्स है और जो एडम कोल है वो आकर अटैक करते हैं डैनियल ब्रायन के ऊपर। तीनों ने जो है अपनी किक लगाई, लेकिन उसके बाद जो है जंगल बॉय आ जाते हैं, उसके बाद लूचासोरस आ जाते हैं, क्रिश्चियन केज आ जाते हैं और इन्होंने आकर जो है सेव किया। तो मामला भी यहाँ पर Kenny Omega और ब्रायन डैनियलसन के बीच मुझे लगता है खत्म ऑब्वियसली नहीं हुआ है, क्योंकि अभी इनके बीच में जो है मैच का हमको कोई रिजल्ट नहीं देखने को मिला, तो कहानी काफी इंटरेस्टिंग होगी। लेकिन इस शो के अंदर ओपनर के अंदर मैच हो गया, उसमें मजा आया। इतने ही नहीं गाइस, हमको सीएम पंक का प्रोमो भी देखने को मिलता है जहां पर रैम्पेज के शो पर वो लड़ने वाले हैं हॉब्स के अगेंस्ट में। तो यहाँ पर उन्होंने कहा कि भाई तुमने मिस्टेक कर दी, तुम मेरा जो रन देख रहे हो मेरे को इतना ज़्यादा खुश देख के शायद तुमको ये मज़ा नहीं आ रहा है और तुम जो है गो टू स्लीप जाने वाले जो उनका फिनिशर है, ऐसा करके यहाँ पर उन्होंने जो है काफ़ी पैशनेट प्रोमो भी डिलीवर किया। इसके अलावा हमको कोडी रोड्स और मैलेकाई ब्लैक का मैच भी देखने को मिलता है और यहाँ पर जो है हमको एलिस्टर ब्लैक, एलिस्टर ब्लैक क्यों बोल रहा हूँ मैं, मैलेकाई ब्लैक जो है अपने ब्लैक मिस्ट के साथ देखने को मिले और जिस पर उन्होंने कोडी रोड्स को जो है इस मैच के अंदर हरा दिया। पूरा जो ग्रैंड स्लैम का एडिशन था भाई डायनामाइट पर इसको देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। मतलब सीरियसली ये ऐसा लग ही नहीं रहा था कि कोई वीकली शो है, और क्योंकि स्पेशल एडिशन इसको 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 जो है बनाया गया था तो ऑब्वियसली मज़ा तो यहाँ पर आना ही था। स्टिंग भी हमको एक्शन में देखने को मिले डार्बी एलन के साथ, एफटीआर के अगेंस्ट उनका मैच था। 62 इयर्स की एज में बंदा ऐसे कैसे काम कर सकता है, ऐसे कैसे रेसल कर सकता है, ये बात सोच के मेरा तो भाई दिमाग ही घूमे जा रहा है। और स्टिंग ये काम करके दिखा रहे हैं, उन्होंने रेसल किया। एंड में हमको क्या देखने को मिलता है कि कॉफिन जो है ड्रॉप लगाई डार्बी ने, और स्टिंग भी जो है अपना सबमिशन मूव लगा रहे थे जिसके ऊपर जो है कोई जवाब नहीं था एफटीआर का इसके पास में, और इस तरीके से यहाँ पर जो टीम है वो जीत जाती है। यार स्टिंग के लिए तो यार सैल्यूट है, मतलब मैंने इससे पहले ना ऐसे कोई देखा और मुझे लगता नहीं कि स्टिंग जैसा कोई आएगा जो इस एज के अंदर भी ऐसे काम कर सकता है। मतलब यार ये तो कुछ कमाल ही हो गया। और मेन इवेंट के अंदर भी विमेंस डिवीजन को प्रमोट किया जा रहा है, ये चीज़ देखकर मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा। रूबी सोहो यानी एक्स आपको WWE सुपरस्टार पता है, रूबी रायट का मैच था अगेंस्ट डॉक्टर ब्रिट बेकर, और यहाँ पर चैंपियनशिप ऑन the line थी। मुझे लग रहा था कि शायद यहाँ पर शायद वैसे इतना भी नहीं लग रहा था, लेकिन हाँ कि रूबी सोहो के पास कोई एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है, लेकिन फिर भी ये थोड़ा सा मुझे फुस जैसा लगा क्योंकि एंडिंग के अंदर टैप आउट कर दिया रूबी सोहो ने। इसका मतलब डॉक्टर ब्रिट बेकर अब एक अलग ही लेवल पर है, उनको हराने के लिए कुछ अलग ही चीज चाहिए होगी, और इस तरीके से जो है उन्होंने चैंपियनशिप को रिटेन कर लिया आज जो है। और काफी मजा आया सच में डायनामाइट के शो को देखकर। ऐसे शोज अगर डिलीवर करते रहें तो भाई रेसलिंग के अंदर तो ऐसे मजा आ गया, और wwe को भी कॉम्पिटिशन मिलेगा, इससे wwe को भी लेवल उठाना पड़ेगा, और भाई हम रेसलिंग फैंस के तो मजे आ जाएंगे। तो आज डायनामाइट ने जो है भरपूर करके शो के ऊपर मजे से जो है डिलीवर किया, और आपको ये वाला शो जो है डेफिनेटली देखना चाहिए। हम लोग चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ, और एक सीक्रेट रूल है जो कि जिमी स्मिथ आपको पता है रॉ पर कॉमेडी टेबल पर लीड करते हैं, उन्होंने रिवील कर दिया। हम लोग कभी-कभी कंफ्यूज नहीं हो जाते ऐसे कि भाई ये क्या चल रहा है, इस मैच का रिजल्ट ऐसे क्यों निकला, हमको तो इस रूल के बारे में पता ही नहीं था, कभी ऐसे हो जाता है कभी ऐसे हो जाता है, टैग टीम मैच के अंदर डिस्क्वालिफिकेशन क्यों नहीं हुआ, ये क्यों नहीं हुआ, वो क्यों नहीं हुआ। तो भाई जिमी स्मिथ ने क्या कहा, जब हमको रॉ के ऊपर वो नटालिया और निकी ऐश और तमीना, नटालिया और नटालिया के साथ तमीना अगेंस्ट में रिया रिप्ली और निकी ऐश का टैग टीम मैच देखने को मिलता है, तो जिमी स्मिथ ने इस रूल, इस रूल को रिवील किया कि एक टैग टीम मैच के अंदर एक बंदा अपना जो बंदा अगर उसका पिन हो रहा है तो उस पिन को ब्रेक करने के लिए एक ही बार अटेम्प्ट कर सकता है, और उसके बाद उसको बाद में जाकर कोई अटेम्प्ट नहीं मिलता। ये wwe का एक रूल है कि वन सेव रूल, यानी एक बंदा अपने पार्टनर को बचाने के लिए पिन को एक ही बार जो है ब्रेक कर सकता है, फिर अगर सबमिशन चल रहा है तो उसको एक ही बार ब्रेक कर सकता है। ये जो रूल है जिमी स्मिथ ने रिवील कर दिया, और इससे पहले टेलीविजन के ऊपर ये रूल कभी भी रिवील नहीं किया गया था। यानी अभी भी काफी सारे ऐसे रूल्स हैं जो कि रिवील नहीं होते, लेकिन हाँ ये रूल ऐसा तो है जो कि wwe की बुक्स में लिखा हुआ है, लेकिन wwe कभी भी इसको चेंज भी कर सकती है। तो ये सीक्रेट रूल तो है, लेकिन जब भी इसको चेंज करना हो तो wwe इसको चेंज भी कर सकती है। तो ये भी एक रूल है जो कि हमको पता नहीं है, आज से पहले ना आपने कभी ये सुना होगा, लेकिन डेफिनेटली wwe के बुक्स के अंदर ये है। फैंस को सुनने को नहीं मिलता, लेकिन अंदर ही अंदर इनकी कहानी चलती रहती है। शायद जिमी को, जिमी स्मिथ को पता नहीं होगा कि ये रूल रिवील करना, लेकिन एक्चुअल में उनसे ये हो गया। तो कुछ इंटरेस्टिंग लगा मुझे आपके साथ शेयर करने के लिए। बताओ आप लोग मुझे कि इस वन सेव रूल के बारे में आपके क्या थॉट्स हैं।
अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं। तो Roman Reigns क्या है greatest universal champion of all time. अब वैसे ऑल टाइम कहना तो एक थोड़ी सी ना बड़ी बात हो जाएगी, क्योंकि यूनिवर्सल चैंपियनशिप को आए हुए अभी कितना टाइम हुआ है, मतलब इतने ज़्यादा कोई टाइम तो हुए नहीं है, चार पाँच साल ही हुए हैं यहाँ पर। तो इसके ऊपर WWE ने अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर डाली है पोस्ट। तो गाइस इसके ऊपर जो रिएक्शन आ रहे हैं एक्चुअल में यहाँ पर सारे के सारे लोग एक्नॉलेज कर रहे हैं Roman Reigns को कि Roman Reigns greatest universal champion है। फैंस कह रहे हैं ये तो ऐसा ही है कि भाई तुम पूछ रहे हो कि क्या पानी गीला होता है, मतलब इतना ज़्यादा ऑब्वियस सा क्वेश्चन है। हालांकि अगर आप ट्विटर के ऊपर देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी है Roman Reigns के लिए, क्योंकि ट्विटर आपको पता है एक बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक जगह है मैं बोलूँगा। लेकिन इंस्टाग्राम के ऊपर अगर आप रिएक्शन देखोगे तो काफ़ी सारे लोगों ने ऑलरेडी एक्नॉलेज कर, कर, कर लिया है। हाँ, थोड़ा बहुत कॉम्पिटिशन ब्रॉक लेसनर से है। वैसे हमने भी Spotify के ऊपर मतलब अपने पॉडकास्ट के ऊपर एक अलग से एपिसोड बनाया कि अपनी रैंकिंग करी हुई हमने, और वहां पर भी अगर आपने वो शो देखा होगा तो आयुष के लिस्ट में भी और मेरी लिस्ट में भी Roman Reigns ही सबसे टॉप के ऊपर थे। तो भाई हमने तो एक्नॉलेज कर लिया है greatest universal champion of all time Roman Reigns को। आपके आपने क्या है आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर हमको बता सकते हो। लेकिन ये कुछ इंटरेस्टिंग पोस्ट थी जो कि WWE ने अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर करी। नेक्स्ट स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और यहाँ पर WWE अपने एक स्मैकडाउन के सुपरस्टार को जो है हील बनाने को लेकर प्लान कर दिया, और यहाँ पर वो सुपरस्टार कोई और नहीं बल्कि वो हैं हमारे डोमिनिक मिस्टीरियो। और ना सिर्फ इतना बल्कि सैमी ज़ेन के साथ मिलकर शायद WWE उनको अलाइन कर सकती है और वो टर्न हो सकते हैं अपने फादर रे मिस्टीरियो के ऊपर। WWE का इवेंचुअली आप मान लो कि ऐसा प्लान है कि उनको टर्न करना ही है डोमिनिक को, और उसके बाद ऐसे भी प्लान है कि उनको मास्क पहना देंगे। तो शायद ये चीज WWE अब करने वाली है, क्योंकि सैमी ज़ेन ने प्रेज करना भी स्टार्ट कर दिया डोमिनिक को, तो हो सकता है वो उनको अपनी पार्टी में ले लें और उसके बाद टर्न करवा दें उनके ही फादर के ऊपर। तो शायद ये चीज आपको स्मैकडाउन के ऊपर बहुत जल्दी देखने को मिल सकती है। कब होगा कैसे होगा इसके ऊपर कुछ कमेंट नहीं कर सकते, लेकिन ये कुछ इनिशियल अपडेट्स आ रही हैं इसके ऊपर, तो let's see क्या होता है। लेकिन हाँ, डोमिनिक के साथ कुछ तो करने की जरूरत है, क्योंकि फिलहाल का उनका कैरेक्टर मुझे नहीं लगता कि किसी के भी किसी भी तरीके से टेलीविजन के ऊपर एंटरटेन कर रहा है। मतलब अब वो इतना ज्यादा एंटरटेनिंग नहीं रहेगा जैसे वो स्टार्टिंग में था। नेक्स्ट स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और Keith Lee के नाम में WWE ने चेंज कर दिया है। अब मैं कह रहा हूँ नाम में चेंज कर दिया तो डेफिनेटली आप लोग सोचोगे कि नाम या तो कीथ हो गया होगा या फिर ली हो गया होगा, क्योंकि विंस मैकमैहन को यूजुअली नाम को एक वर्ड का बनाने में बड़ा मजा आता है। लेकिन गाइस जो नाम है वो बन चुका है कीथ बियर कैट ली। इस बार मिडिल नेम WWE ने यहाँ पर जोड़ दिया है। और बियर कैट अगर आपको सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा है तो बियर कैट का जो है थोड़ा सा बैकग्राउंड है रेसलिंग से जुड़ा, बॉक्सिंग से जुड़ा। ये नाम के अंदर पास्ट में ऐसे नाम रह चुके हैं जो कि इस इंडस्ट्री के अंदर अपना नाम कमा चुके हैं। और ये नाम जो है Keith Lee क्योंकि डार्क मैचेस के अंदर रेसल कर रहे हैं तो वहां पर उनको इस नाम के साथ इंट्रोड्यूस किया गया था। तो ऐसे में एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जब वो अब आएंगे WWE टेलीविजन के ऊपर टेपिंग्स के ऊपर तो वहां पर इसी नाम के साथ वो आने वाले हैं, जहां पर उनका नाम होगा कीथ बियर कैट ली। अब अभी तो ये सुनने में अजीब लग रहा है, लेकिन अब आपको पता ही है इसी तरीके से WWE के अंदर नाम चेंज होते हैं। वैसे तो उनके प्लान्स आ रहे हैं कि Keith Lee को एक मॉन्स्टर हील की तरह दिखाएंगे, मैं उसके लिए ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ। अगर वो चीज़ हो जाती है तो नाम में क्या रखा है भाई, नाम से इतना वैसे कोई ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है। खैर हम लोग चलते हैं हमारे नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ और बात करते हैं कि Roman Reigns नहीं है चैंपियन, वो चैंपियन जैसा चैंपियन होना चाहिए। और गाइस रिसेंटली आपको पता है पीडब्ल्यूआई की जब लिस्ट आई थी जिसके ऊपर बहुत तगड़ा बवाल मचा था कि Roman Reigns को टॉप पर नहीं रखा गया था, बल्कि पीडब्ल्यूआई की लिस्ट में जो है इस साल Kenny Omega ने इसको टॉप किया था और Roman Reigns ने नंबर टू के ऊपर। तो रिसेंटली जब Kenny Omega से पूछा जाता है कि भाई आ, किसी एक बंदे को अगर तुम AEW के अंदर देखना चाहोगे तो सबसे पहले तो यहाँ पर उन्होंने ये कहा कि WWE के अंदर 90% लोग जो है आना चाहते हैं AEW के अंदर और लोग आ भी रहे हैं, तो ऐसा कोई खास नाम नहीं जिसको मैं देखना चाहूंगा AEW के अंदर अपनी कंपनी के अंदर। लेकिन गाइस उन्होंने यहाँ पर Roman Reigns का नाम लिया कि मैं Roman Reigns को चाहता हूँ कि वो AEW के अंदर आए ताकि मैं उसको दिखा सकूं कि एक असली चैंपियन कैसा नजर आता है। यानी यहाँ पर उन्होंने ये कहा कि मैं Roman Reigns के साथ एक प्रोग्राम में आना चाहता हूं ताकि मैं उसको एक्चुअल में दिखा सकूं कि एक असली चैंपियन होना कैसा होता है। शायद Roman Reigns अपनी अलग ही दुनिया में जी रहा है और इसलिए उसको लगता है कि जो वो चैंपियन है असली में वही चैंपियन होना होता है। तो यहाँ पर एक तरीके से उन्होंने तीर सा कस कस दिया है Roman Reigns के ऊपर। एक्चुअल में उन्होंने यहाँ पर एक तरीके से एक्नॉलेज भी किया है Roman Reigns को, क्योंकि वो Roman Reigns के साथ एक प्रोग्राम में आना चाहते हैं, यानी एक्चुअल में वो Roman Reigns को वैल्यू करते हैं, तभी वो चाहते हैं कि वो AEW के अंदर आए। वैसे अगर आप मेरे से पूछोगे कि क्या Roman Reigns कभी AEW में आएंगे, तो Roman Reigns वो लास्ट सुपरस्टार होंगे जो कि कभी AEW को ज्वाइन करेंगे, क्योंकि इसकी पॉसिबिलिटी जीरो है। मतलब धरती पलट सकती है लेकिन Roman Reigns कभी AEW में नहीं जा सकते। आप कुछ इसको ऐसे इसी एग्जाम्पल के साथ समझ सकते हो। लेकिन Kenny Omega ने डेफिनेटली एक तगड़ा शॉट लिया Roman Reigns के ऊपर। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि मैं अपने आप को प्रूव भी करना चाहता हूँ Roman Reigns के साथ प्रोग्राम में आकर कि कैसा एक असली में चैंपियन नजर आता है। तो वैसे ये चीज़ कभी होगी तो नहीं, लेकिन डेफिनेटली ये Roman Reigns और Kenny Omega की कहानी काफ़ी गर्मा गर्म चल रही है प्रो रेसलिंग के अंदर, और आगे जाकर अब दोनों सुपरस्टार्स को अपना लेवल अप ही करना है, तभी इनको देखने में मजा आएगा कि अपनी कंपनी के अंदर एक कैसा काम करते हैं। बाकी व्लॉग जाके गाइस जरूर चेकआउट करना, लिंक है उसका डिस्क्रिप्शन में। ये वाली वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दो, चैनल को आप लोग कर सकते हो सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को on, and see you guys in my next video.